हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी और रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। रियलमी का Realme 8 जो आपको मिल जाता है दोस्तों पंद्रह हज़ार का, और रेडमी का Note 10S जो लेटेस्ट एडिशन लॉन्च हो गया है दोस्तों पंद्रह हज़ार का ही। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों के अंदर क्या-क्या खूबियां हैं, क्या-क्या कमियां हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप आखिर तक देखते रहिएगा। अगर आप एक मार्केट में अभी का बेस्ट मोबाइल लेने की सोच रहे हैं पंद्रह हज़ार के बजट में, चलिए देखते हैं पंद्रह हज़ार में Realme 8 के साथ क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक कवर। कवर की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये एक टाइप सी केबल जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी हैवी चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक तीस वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी फास्ट दिया गया है, बहुत ज़्यादा बढ़िया Realme 8 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 8 के साथ पंद्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के अंदर आपको सामान बहुत ज़्यादा अच्छा ही दिया गया है। टाइप सी केबल भी अच्छी है, कवर भी आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का मिलता है और चार्जर भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे रेडमी के Note 10S पे खर्च करते हैं तो उसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है लेटेस्ट एडिशन में। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसके बाद मिल जाता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल कुछ इस तरीके से। अंदर की तरफ आपको दिए गए हैं इसके कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाता है इसके साथ भी कवर, ज़्यादा बढ़िया कवर रियलमी के साथ दिया गया है रेडमी से। इसके बाद मिलती है दोस्तों ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और अच्छी चीज़ यह है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर मिल जाता है। तो दोस्तों इसके साथ तैंतीस वॉट का है, Realme 8 के साथ तीस वॉट का, टाइप सी केबल दोनों के साथ है, कवर भी दोनों के साथ दिए गए हैं। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में तो दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। बॉक्स के अंदर आपको सामान दोनों के साथ एक जैसा मिल जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा, और कीमतें भी दोनों की सेम है पंद्रह हज़ार। तो इस चीज़ में तो दोस्तों दोनों ही बढ़िया हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं दोनों के बैक पैनल पे बहुत अच्छी लगती है। ब्लैक टाइप का कलर आप देख सकते हैं Realme 8 का काफ़ी बढ़िया लग रहा है। राइट साइड पर लाइनिंग दी गई है जिसमें रेनबो कलर्स के इफेक्ट दिए गए हैं। दूसरी तरफ Note 10S का बिल्कुल नया cosmic purple colour latest edition आप देख सकते हैं, इसका काफ़ी बढ़िया लग रहा है। पर्पल और ब्लैक शेड का इफेक्ट है इसके अंदर। और दोस्तों इसके अंदर आपको छोटी-छोटी डॉट्स भी दी गई हैं, बिल्कुल स्टार्स की तरह लगती हैं, गैलेक्सी डिज़ाइन है इसका। तो दोस्तों डिज़ाइन तो दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया है, क्वालिटी दोनों में एवरेज है, प्लास्टिक के टाइप की स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। ग्लास डिज़ाइन दोनों में से किसी में भी नहीं दिया गया।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Realme 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों Realme 8 के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। दूसरी तरफ Redmi के Note 10S में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की जो दोस्तों परफॉर्मेंस है वो आपको Redmi के Note 10S के अंदर भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और Realme 8 के अंदर भी, लेकिन इन दोनों के कंपैरिजन में ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको मिलता है Realme 8 के अंदर। कैमरे को लेकर Realme 8 और ज़्यादा बढ़िया है Redmi के Note 10S से। कैमरे कंपैरिजन में Realme 8 ही विनर है इन दोनों में। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन किसका कलर ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Note 10S का cosmic purple colour latest colour काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको लगभग साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है। डिस्प्ले का साइज़ लगभग दोनों के अंदर आपको एक जैसा मिल जाता है और क्वालिटी भी दोनों के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया एक जैसी दी गई है एमोलेड। तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर साइज़ को लेकर दोनों एक जैसे हैं, लेकिन रियल में जो डिस्प्ले के कलर्स हैं ब्राइटनेस हैं वो किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। बात करूँ उससे पहले दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो इन दोनों के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे इन दोनों में ज़्यादा बेटर लगा Redmi का Note 10S। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, Realme के या फिर Redmi के, ये आपकी पसंद की ही बात है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले में जो डिज़ाइन मिलता है वो पंच होल कैमरे वाला दिया गया है। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है दोनों में। Realme 8 के अंदर आपको लेफ्ट साइड पर दिया गया है, Redmi के Note 10S में बीच में मिल जाता है। डिस्प्ले का डिज़ाइन दोनों के अंदर अच्छा है, एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो आपको दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। थोड़ा सा आपको वार्म इफेक्ट मिलता है Note 10S के अंदर। दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं उसके लेकर आपको दोनों में दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको बढ़िया डिस्प्ले चाहिए तो ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे आपके लिए। आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मिल जाती है। लेकिन एक कमी दोनों के अंदर ये है, दोनों ही के अंदर आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है नॉर्मल। नाइन्टी हर्ट्ज़ का, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दोनों में आपको देखने को नहीं मिलता। ये दोनों के अंदर कमी है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। इन दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों के अंदर ही खूबी है। नीचे की साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों के अंदर बिल्कुल सेम जगह पर। साइडों से डिज़ाइन ज़्यादा शाइनी है Note 10S का। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। Redmi में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर Note 10S में साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर, लेकिन Realme 8 में डिस्प्ले के अंदर है। ये खूबी Realme 8 में ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन ऊपर से देखेंगे तो दोनों में नॉइस कैंसिलिंग माइक है। Note 10S के अंदर आपको ये खूबियाँ ज़्यादा मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको I R blaster दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप चला सकते हैं और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं।
ये खूबियाँ Note 10S के अंदर अच्छी हैं, Realme 8 में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Realme 8 में आपको दी गई है दोस्तों पंद्रह हज़ार में चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के internal storage. Note ten S में आपको दी गई है छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो Realme 8 में स्टोरेज ज़्यादा है, Redmi के Note 10S में आपको रैम ज़्यादा मिल जाती है दो जी बी। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर भी आपको दोनों के अंदर एक जैसे दिया गया है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको गेमिंग प्रोसेसर दिए गए हैं, जैसे आपको गेम वगैरह खेलने हैं तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी, हैंग होने की दिक्कत नहीं मिलेगी, क्योंकि परफॉर्मेंस आपको दोनों ही के अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो इन दोनों के कंपैरिजन में सबसे बड़ा पॉइंट यही है दोस्तों कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे, क्योंकि दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको खूबियाँ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। इस बजट के अंदर आपको दोनों के अंदर Features और दूसरे स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। जैसे अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा ले सकते हैं। हो सकता है आपको Realme 8 का डिज़ाइन पसंद आया हो। बाकी दोस्तों मुझे Note 10S का डिज़ाइन अच्छा लगा, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Note 10S खरीदिएगा। इसके अंदर आपको कलर डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया दिया गया है। और दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो भी आप दोनों में से कोई सा ले सकते हैं, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। कैमरा आपको बढ़िया चाहिए तो, तो आप दोस्तों Realme 8 खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस, बैटरी बढ़िया चाहिए तो भी ये दोनों बहुत अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। Realme 8 के अंदर वैसे स्टोरेज ज़्यादा दी गई है, स्टोरेज अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप Realme 8 खरीदिएगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है इसके अंदर। और दोस्तों Note 10S के अंदर आपको दो जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है। तो दोस्तों डिज़ाइन दोनों में बढ़िया है, बैटरी परफॉर्मेंस दोनों के अंदर आपको अच्छी मिल जाती है, डिस्प्ले भी दोनों के अंदर बढ़िया दी गई है। तो लगभग सभी चीज़ों में दोनों बढ़िया हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों इन सब चीज़ों के अलावा Note 10S में ये खूबी ज़्यादा अच्छी है तो इसके अंदर आपको दो जी बी रैम दी गई है ज़्यादा, ये खूबी इसके अंदर बढ़िया मिल जाती है। Realme 8 में तीन खूबी ज़्यादा बढ़िया हैं, एक तो कैमरा ज़्यादा अच्छा है, दूसरा स्टोरेज ज़्यादा दी गई है इसके अंदर एक सौ अट्ठाईस जी बी, और तीसरा इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। तो दोस्तों वैसा क्वालिटी वाइज देखा जाए तो थोड़ा ज़्यादा बेटर Realme 8 ही है इन दोनों के अंदर। अब आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, थोड़ा सा ज़्यादा बेटर Realme 8 या फिर Redmi पे आपको भरोसा है तो आप Note 10S खरीदना पसंद करेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा पर्सनली बहुत पसंद हैं, दोनों ही मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। बाकी दोस्तों क्या आप इन दोनों का स्पीड टेस्ट भी देखना चाहते हैं, क्योंकि दोनों के अंदर आपको एक जैसे प्रोसेसर दिए गए हैं, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।